नमस्कार मित्रों, स्वागत है आपका StudyIQ में। आज हम लोग बात करने वाले हैं यूनाइटेड स्टेट्स और turkey के बारे में। खबर यह आ रही है कि फाइनली यूनाइटेड स्टेट्स जो एडमिनिस्ट्रेशन है वो सैंक्शन लगाएगा turkey के ऊपर, क्योंकि turkey ने खरीदा था रशिया से आर्म्स। रशिया का S four hundred missile defence system को खरीदा था turkey ने। तो इसकी वजह से ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन ने पहले रिफ्यूज किया था turkey के ऊपर सैंक्शंस लगाने से, लेकिन अभी यूनाइटेड स्टेट्स पार्लियामेंट यानी कि उनके हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स और सेनेट ने कुछ डिसीजन लिए हैं, कुछ एक्ट पास किया है with respect to defence spending, जहां पे अभी डोनाल्ड ट्रंप को कंपलसरीली सैंक्शन लगाने पड़ेंगे turkey के ऊपर। तो इस वीडियो हम लोग विश्लेषण करेंगे कि क्यों ये सैंक्शन आ रहे हैं और किस तरह के सैंक्शन आ सकते हैं आगे चल के। इसमें थोड़ा सा डिस्कशन इंडिया के ऊपर भी होगा। तो चलिए डिस्कशन शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले मैं हूं आपका दोस्त और होस्ट राहुल साईगांवकर। अगर आप मुझे फॉलो करना चाहते हो you can follow me on the ID Rahul Sai triple two. मेरा इंस्टाग्राम आईडी वही है। अगर आप मुझसे कनेक्ट करना चाहते हो you can directly message me on Instagram. StudyIQ आपके लिए खुशखबरी लाया है। We have a smart course for UPSC 2021, prelims और मेंस दोनों इंक्लूडेड है। ज्यादा जानकारी के लिए डाउनलोड करें ऐप गूगल प्ले स्टोर से। जैसे कि मैंने आपको बताया कि यूनाइटेड स्टेट्स के जो प्रेसिडेंट हैं अभी जनवरी में तो जो बाइडेन बन जाएंगे, लेकिन अभी करंटली डोनाल्ड ट्रंप है, उन्होंने बहुत पहले से रिफ्यूज किया है turkey के ऊपर सैंक्शन लगाने के लिए, क्योंकि turkey ने खरीदा था रशिया का air defence system S four hundred. हमने भी वो खरीदा है कुछ साल पहले, हमने भी फाइनलाइज की है डील। फाइनली 2021 में वो डिलीवर भी हो जाएगा इंडिया को। तो अभी यूनाइटेड स्टेट्स कांग्रेस जो है, house of representatives and senates, एक उन्होंने एक एक्ट पास किया है जहां पे ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन को ये पेनाल्टीज इंपोज करनी ही पड़ेंगी, जो बहुत दिनों से मैंडेटेड थी वो अभी इंपोज करनी पड़ेंगी। तो चलिए सबसे पहले देखते हैं कि क्या पास किया है यूनाइटेड स्टेट्स कांग्रेस ने। यूनाइटेड स्टेट्स कांग्रेस ने पास किया है एक act 2021 national defence authorisation act. Although ये एक्ट डिफेंस स्पेंडिंग से रिलेटेड है, यानी कि it is going to sanction और it is going to provide defence budget spending जो होती है यूएस मिलिट्री की, यूएस डिफेंस की, तो उसके लिए उसमें कुछ प्रावधान ऐसे हैं कि जहां पे डोनाल्ड ट्रंप को इस फंडिंग को अप्रूव करने के लिए सैंक्शन लाने पड़ेंगे जिन कंट्रीज के ऊपर भी पेंडिंग है। ऑल्दो हम इस एक्ट के अंदर डिटेल में नहीं जा रहे हैं, लेकिन ये एक्ट पास होने के बाद प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप ने भी कहा है कि वो इस एक्ट को वीटो कर सकते हैं। तो आने वाले दिनों में एक टसल हो सकती है पार्लियामेंट, यूएस पार्लियामेंट और यूएस प्रेसिडेंसी के बीच। काफी इंटरेस्टिंग होने वाला है, क्योंकि ये लेम डक प्रेसिडेंसी चल रही है अभी। लेम डक प्रेसिडेंसी मतलब वो केवल एक महीने के लिए रहेंगे। जनवरी 2021 से तो जो बाइडन की प्रेसिडेंसी शुरू हो जाएगी। लेकिन अंदेशा ये है कि जब जो बाइडन की प्रेसिडेंसी भी शुरू हो जाएगी उसके बाद शायद वो और भी स्ट्रॉन्ग स्टेप्स ले सकते हैं turkey के खिलाफ। लेकिन अभी हम लोग बात करते हैं बैकग्राउंड के बारे में। अगर मैं बैकग्राउंड बताऊं आपको, यूनाइटेड स्टेट्स ने 2017 में कैटसा एक्ट पास किया था। कैटसा मतलब countering America's adversary through sanctions act. तो यहां पे स्पेसिफिकली सैंक्शंस लगाए गए थे ईरान, नॉर्थ कोरिया और रशिया के ऊपर। तो ये बिल पास हुआ था 2017 में। इस बिल में ऐसे प्रावधान हैं कि अगर कोई ईरान, नॉर्थ कोरिया और रशिया जो एडवर्सरीज माने जाते हैं, यानी कि दुश्मन है यूनाइटेड स्टेट्स के, उनके साथ कोई डील करेगा तो उनके ऊपर भी सैंक्शन लग सकते हैं। यानी कि एक तो उनके दुश्मनों पे तो लगेगा ही लगेगा, जो उनके दुश्मनों के साथ डील करेगा उन पे भी सैंक्शन लग सकते हैं। तो अगर हम लोग बैकग्राउंड की बात करें तो इंडिया और रशिया के रिलेशंस तो काफी अच्छे हैं और हम लोगों ने भी वही मिसाइल डिफेंस सिस्टम खरीदा है जो turkey ने लिया है, that is S four hundred missile defence system. Almost five billion dollar, in fact five billion से ज्यादा की डील है इंडिया और रशिया की, और ये अभी डिलीवर भी हो जाएगा 2021 में। तो क्या इंडिया के ऊपर भी सैंक्शंस लगेंगे या फिर लगे थे पहले? इसका जवाब है नहीं, क्योंकि इंडिया के लिए एक सैंक्शन रिलीफ दिया है यूनाइटेड स्टेट्स ने। ऑल्दो यूनाइटेड स्टेट्स ने कहा है कि ब्लैंकेट रिलीफ नहीं है, but sanctions more और लेस इंडिया के ऊपर ज्यादा नहीं लगेंगे अंडर कैटसा। तो क्या यही वेवर turkey को भी मिला? यह वेवर turkey को नहीं मिला। turkey ने खरीदा वही मिसाइल डिफेंस सिस्टम, उसके ऊपर कोई सैंक्शन नहीं लगाया ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन ने, क्योंकि Trump administration is not pro sanctioning Turkey. और ये इन लाइन है जो ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन की पॉलिसी रही है, क्योंकि जैसे जैसे उन्होंने अपने रिलेशंस बढ़ाए हैं नॉर्थ कोरिया के साथ और turkey के साथ, जो turkey नॉन सेकुलर पॉलिसीज कर रहे हैं, तो it does make sense also कि ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन इनको ज्यादा सैंक्शंस नहीं लगाना चाह रहे थे। लेकिन अभी जो डिफेंस एक्विजिशन एक्ट पास हुआ है उसके तहत सैंक्शंस लगाने ही पड़ेंगे अगर बजट अप्रूव कराना है तो यूनाइटेड स्टेट्स को। तो एक टसल आगे चल के हो सकता है प्रेसिडेंसी और कांग्रेस के बीच, लेकिन अभी हम लोग एक अंदेशा लगाते हैं कि अगर ट्रंप लगाएंगे सैंक्शंस तो किस तरह के सैंक्शन लगा सकते हैं। तो कैटसा की अगर हम लोग बात करें तो कैटसा में 12 तरह के सैंक्शंस की बात की गई है, जो भी वॉयलेट करता है, यानी कि जो भी एडवर्सरी है उनके खिलाफ ये सैंक्शन लग सकते हैं, या फिर कोई दूसरा देश है जो एडवर्सरीज के साथ यानी कि दुश्मन लोगों के साथ अगर डील करता है तो उन पे इन 12 सैंक्शंस में से कोई भी 5 सैंक्शन मिनिमम लगाने पड़ेंगे। याद रखना है आपको, मिनिमम 5 सैंक्शंस आपको इंपोज करने हैं अंडर द एक्ट इटसेल्फ। तो किस तरह के सैंक्शन होंगे? आपकी असिस्टेंस से क्रेडिट रुक जाएगी यूएस एक्सपोर्ट इंपोर्ट बैंक से, या फिर आपको एक्सपोर्ट इंपोर्ट ही रुक जाएगा यूनाइटेड स्टेट्स से, आपको यूनाइटेड स्टेट्स से जो लोन मिल रहा है वो अभी नहीं मिलेगा, इस तरह के सैंक्शन लगे। या फिर यूनाइटेड स्टेट्स दूसरे फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन जो इंटरनेशनल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है, वर्ल्ड बैंक, आईएमएफ, उनसे जो लोन मिलेगा उसको ब्लॉक करने की कोशिश करेगा। यूनाइटेड स्टेट्स के जो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस है वो आपके ऊपर सैंक्शंस लगाएंगे। जो भी आपकी procurement of goods and services US से होगी उसके ऊपर रोक लग सकती है। सबसे बड़े तरह के जो सैंक्शन है वो है सैंक्शंस रिलेटेड टू एग्जीक्यूटिव, यानी कि डायरेक्टली ऑफिशियल्स के ऊपर, उनको वीजा डिनाई कर सकते हैं, उनकी इन्वेस्टमेंट जो होगी यूनाइटेड स्टेट्स डेट मार्केट या इक्विटी मार्केट में, उनकी शेयर मार्केट में, उसके ऊपर रोक लग जाएगी, या फिर उनके जो भी पेमेंट है, कोई भी प्रॉपर्टी है, उसको जब्त कर लिया जाएगा यूनाइटेड स्टेट्स में। तो इस तरह के सैंक्शन लग जाते हैं। और हम लोगों ने देखा है कि ईरान के बहुत सारे ऑफिशियल्स के ऊपर सैंक्शंस लगे हैं, यानी कि ये ट्वेल्थ वाला इस्तेमाल किया है यूनाइटेड स्टेट्स ने रशिया के खिलाफ, ईरान के खिलाफ, नॉर्थ कोरिया के खिलाफ भी टू सम एक्सटेंट इस्तेमाल किया है। इनमें से कोई भी पांच सेलेक्ट कर सकते हैं प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप अभी। तो अगर हम लोग बात करें क्या होने वाला है आगे, इस डेवलपमेंट के बाद, इस एक्ट के पास होने के बाद turkey का ऑलरेडी रिस्पॉन्स आ गया। turkey ने कहा है कि जो यूनाइटेड स्टेट्स का जो मूव है, स्पेशली यूनाइटेड स्टेट्स कांग्रेस ने जो अभी एक्ट पास किया है जिसमें कैटसा के तहत सैंक्शन लाने ही पड़ेंगे turkey के ऊपर, it is very very disrespectful करके कमेंट किया है रासेप तैयब अर्दोगान ने। रासेप तैयब अर्दोगान ने कहा है कि क्या करेंगे ट्रंप, उसके लिए हम लोग पेशेंटली देखेंगे, वेट करेंगे कि क्या करने वाले हैं ट्रंप। लेकिन इससे हम लोग अंदेशा लगा सकते हैं कि जो नेटो में एलाई है यूनाइटेड स्टेट्स के Turkey, Turkey is also part and parcel of NATO, तो इसके ऊपर किस तरह के सैंक्शन होंगे, किस तरह का डेवलपमेंट होगा, ये अभी आने वाला समय ही बता सकता है। लेकिन अगर हम लोग एक कंजेक्चर लगाएं, एक गेस करना चाहें कि किस तरह के हो सकते हैं, जिस तरह से डोनाल्ड ट्रंप का रवैया रहा है टुवर्ड्स turkey, तो हम लोग एक अंदेशा जरूर लगा सकते हैं कि जो सैंक्शंस आएंगे वो काफी वीक सैंक्शंस आएंगे। Strong sanctions against Turkey officials, strong sanctions like visa ban etcetera, we don't expect a lot from Turkey, because अगर हम लोग देखें कि वायबिलिटी ऑफ यूएस सैंक्शंस हम लोग देखें with respect to S four hundred जो turkey ने खरीदा है रशिया से, तो क्लियरली यहां पे देख सकते हो sanctions on Turkey are now very much inevitable, but it does offer President Donald Trump a lot to choose from. और क्यों? क्योंकि जिस तरह की भी वो सैंक्शंस लगाएंगे, और नॉर्मली अब हम लोग कह सकते हैं कि ट्रंप वीक टाइप के सैंक्शंस लगाएंगे क्योंकि वो एक अर्स्टवाइल नेटो एलाई ही था, Turkey was a NATO ally only, तो इसकी वजह से हम लोग ये कह सकते हैं कि वीक सैंक्शंस लगेंगे। लेकिन आने वाले समय में अगर जो बाइडेन की प्रेसिडेंसी में स्ट्रिंजेंट सैंक्शंस लगेंगे तो इससे हम लोग एक गेस कर सकते हैं कि turkey और यूएस के बीच रिलेशंस आगे चल के खराब हो सकते हैं। तो ये तो आने वाला समय ही बताएगा किस तरह के सैंक्शंस लगेंगे। अगर इस पे कोई डेवलपमेंट आएगी तो हम आपको जल्द से जल्द लाते रहेंगे StudyIQ पर। That is it from my side on this part of discussion. Thank you for watching. जय हिंद।